प्रभु यीशु, तेरी हुजूरी पे हम आए हैं दया की भीख मांगते हुए, जीवन रूपी इस विशेष दान के लिए धन्यवाद देते हुए, और आने वाले दिनों के लिए कृपा मांगते हुए प्रार्थना का ये भाव लेकर खड़े हैं हम। आभा पिता, यीशु के पवित्र लहू से हमें धो दीजिए और अपने पवित्र आत्मा से हमें भर दीजिए। हे पवित्र आत्मा, हम आपका आदर करते हैं, आपके अधिकार को स्वीकार करते हैं, अपने को समर्पित करते हैं। आइए, हमें चलाइए, हमारी अगुवाई कीजिए, ईश्वर के राज्य के रहस्यों को प्रकट कीजिए, समझाइए, रहस्य को समझाइए, रहस्य को समझाइए। हे पावनात्मा, आइए, हम पर उतर आइए। पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा की महिमा होवे,
जैसे वह आदि में थी, अब है और अनंत काल तक सदा रहेगी। आमीन।
पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा की महिमा होवे,
जैसे वह आदि में थी, अब है और अनंत काल तक सदा रहेगी। आमीन।
पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा की महिमा होवे,
जैसे वह आदि में थी, अब है और अनंत काल तक सदा रहेगी। आमीन।
जय यीशु।
जय यीशु।
आज हम पवित्र आत्मा द्वारा आनंद का संदेश, पवित्र आत्मा को विशेष हम आदर देने लगते हैं, पवित्र आत्मा के विषय में सीखने लगते हैं, तो एक बात हम लोग सीख लेंगे, वो यह है कि आत्मा का अभिषेक जिस व्यक्ति पे आता है वो व्यक्ति ऑटोमेटिकली खुश होने लगता, आनंदित रहने लगता है, क्योंकि पवित्र आत्मा आनंद का आत्मा है। हालेलुया। अनेक संत लोग इसके विषय में काफ़ी बातें समझाया। दोपहर के बाद हम कुछ बातें सीखेंगे। उदाहरण के लिए संत जॉन बॉस्को, जॉन बॉस्को बोलता है कि कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं हो सकता जो दुखी रहता है और पवित्र रहता है। No saint can be sad. Cheerfulness is part and parcel of holiness. खुशी, आनंद जो है आध्यात्मिकता का अभिन्न अंग है। संत पापा फ्रांसिस उनके प्रेरितिक परिपत्र एवंगेली गौदियम, joy of the gospel, या सो उसमें वो शुरू करते हैं इस तरह, the joy of gospel fills the hearts and minds of everyone who encounters Jesus. जो भी यीशु के पास आते हैं उनके हृदय में आनंद आ जाता है। And this joy is renewed afresh every day. सुसमाचार का आनंद। यीशु के पास जितना हम जाते हैं, जितना उनके विषय में सीखते हैं, उन सभी लोगों के हृदय में वो आनंद भर देता है। हालेलुया, हालेलुया, यीशु की स्तुति हो, यीशु को धन्यवाद,
हालेलुया, हालेलुया। यीशु की स्तुति हो, यीशु को धन्यवाद।
प्रियजनों, बाइबल हमें बराबर इसके विषय में याद दिलाते हैं कि ईश्वर की उपस्थिति पे जो भी व्यक्ति आता है उस व्यक्ति को प्रभु में, ईश्वर में आनंदित रहना चाहिए। आध्यात्मिकता का एक विशेष बात यह है। दुखी रहने के लिए इस दुनिया में हमारे पास हजारों कारण हैं। We have thousand and one reasons to be sad, valid reasons. क्योंकि घर में वो तकलीफ है, यह तकलीफ है, बच्चा ऐसा करता है, जीवन साथी वो करते हैं, पैसा नहीं होता है, अपना घर नहीं है, नौकरी पे तकलीफ होती है, बराबर बीमारियां सताती है। दुखी रहना है तो कई कारण है हमारे पास, किंतु हम लोगों के पास एक ऐसी बात है जो हमारे सर्वशक्तिमान ईश्वर ने हमारे लिए किया है, जो हमें हमेशा के लिए आनंद के, आनंद के, सच्चे आनंद के एक वस्त्र से हमें ओढ़ कर रखते हैं, हमें पहनाता है। वो आनंद जो प्रभु देता है, दुनिया में कोई भी व्यक्ति, वस्तु, घटना या वातावरण हमसे हटा नहीं सकता। हमारा विश्वास हमको ये बताते हैं कि ईश्वर हमको प्यार करता है। न केवल प्यार करता है, हमारे पाप क्षमा करता है और हमारे पापों के लिए उसने प्रायश्चित किया। It is not taken back. प्रभु ने जो कार्य किया वो अनंत काल के लिए किया, वो कभी वापस नहीं लेगा। पाप क्षमा, मुक्ति का जो कार्य ईसा मसीहा में पिता ईश्वर ने हमारे लिए किया, वो वापस नहीं लेगा। It's irrevocable. प्रभु जो गिफ्ट दिया है, जो कार्य हमारे लिए किया है, मुक्ति का जो कार्य हमारे लिए किया है, वो वापस नहीं लेता। बीच में वो नहीं बोलेगा नहीं मैं तुम्हारे लिए कर नहीं सकता, तुमने पाप किया इसलिए मैं तुम्हारे लिए नहीं करूंगा, नहीं बोलता है। चाहे पहाड़ ढल जाए, पहाड़ियां डवाडोल हो जाए, मेरा प्यार नहीं टलेगा, मेरा शांति विधान भंग नहीं होगा। इसलिए हमें प्रभु पे आनंदित रहना है। और इस बात की विशेषता और महानता को आज हम वचन के द्वारा समझने जा रहे हैं। पवित्र आत्मा में जो आनंद ईश्वर हमको नए विधान में, आत्मा के नए अभिषेक के बाद, यीशु के जी उठने के बाद, पेंतकोस्त के बाद जो महान कार्य हमारे साथ हुआ है, और उसके पहले से ईश्वर हमारे लिए जो कार्य किया है, सबसे पहले पाप के पहले, जब पाप करने के पहले मनुष्य एकदम आनंदित थे। हमारा आनंद हमारा पाप ही हमसे छीन लिया, हम जानते हैं। पाप करने के बाद ही आदम और एवा दुखी हो गए, चिंतित हो गए, उत्कंठा में आ गए, डरने लगे, उनको शर्म लगने लगे और वे प्रभु से छिपने लगे। ये सारे और एक दूसरे पर दोष लगाने लगे। आनंद छीन लिया गया। आनंद का जो वस्त्र प्रभु ने पहनाया वो फट गया।
किंतु प्रभु उनके लिए कार्य किया, वस्त्र फिर से पहनाया। उसके विषय में कल हम विस्तार से देखेंगे। और प्रभु ने मनुष्य के लिए एक वादा किया, भले ही मनुष्य प्रभु की उपस्थिति से अलग भेजा गया, अदन वाटिका से निकाल दिया गया, प्रभु की उपस्थिति उनको नहीं मिल रहा। उस समय ईश्वर ने एक वादा किया कि मैं तुम्हारे लिए कार्य करूंगा, मुक्तिदाता जरूर दूंगा। हालेलुया।
हालेलुया।
मैं स्वयं आकर तुमको बचाऊंगा। जकरियस नबी के ग्रंथ में अध्याय दो में, इंग्लिश बाइबल में वो वचन टेन है, हिंदी में वो चौदह है। Chapter two verse fourteen in Zechariah, वहां पर हम लोग पढ़ते हैं, सिय्योन की पुत्री आनंद के गीत गाना, क्योंकि मैं तुम्हारे बीच में आकर वास करूंगा। I am going to come and dwell among you, you should rejoice. आज आपके पास काफी दुख है, संकट है, आप तंगी हालत में रहते हैं, लेकिन प्रभु कहता है, सिय्योन की पुत्री आनंद का गीत गा, क्योंकि मैं तेरे यहाँ निवास करने आ रहा हूं। मैं तुम्हारे यहाँ निवास करने आ रहा। I am going to come and dwell among you. English में टू टेन। हालेलुया। इसलिए आप आनंदित रहना और गीत गाना। आप जानते हैं स्तुति, आराधना वास्तव में क्या है? आनंद का प्रकटन है। Expression of joy in the presence of the Lord is called praise. इसलिए बाइबल में आनंद और आराधना, आनंद और स्तुति दोनों संग संग चलती है। जहां पर आनंद है वहां पर स्तुति है, जहां पर प्रभु की उपस्थिति है वहां पर आनंद है, वहां पर स्तुति होनी चाहिए। तो वायदा यहां पर हुई दो चौदह में, या इंग्लिश के बाइबल जो देखते हैं टू टेन में, तो उसका फुलफिलमेंट, वादा प्रभु हमेशा पूरा करता है।
जब वो वायदा पूरी हुई, लूकस के सुसमाचार के अध्याय दो वचन टेन में, लूकस के सुसमाचार टू टेन, इंग्लिश में ज़करिया टू टेन और लूकस टू टेन या चैप्टर टू वर्स टेन, उसमें हम पढ़ते हैं, स्वर्गदूत ने उनसे कहा, डरिए नहीं, देखिए मैं आपको सभी लोगों के लिए बड़े आनंद का सुसमाचार सुनाता हूं। आज दाऊद के नगर में आपके मुक्तिदाता यीशु मसीह का, प्रभु मसीह का जन्म हुआ है। तो वादा क्या थी? मैं आकर रहूंगा, मैं आकर तुम्हारे बीच में वास करूंगा, इसलिए खुश रहना। पुराने विधान में लोग उस वायदा के कारण खुश रहते थे। अब नए विधान में उस वायदा की पूर्ति हुई है, इसलिए हमको दुखी रहने के लिए कोई एक्सक्यूज नहीं है, कोई कारण नहीं। अब हम पुराने विधान में कुछ बातें देख रहे हैं, प्रभु किस तरह हमको बताते हैं कि आध्यात्मिक जीवन में आगे बढ़ना हो, ईश्वर से कुछ पाना हो, तो आपको आनंद के साथ स्तुति करने की जरूरत क्यों होती है, समझेंगे। हर साधना में आपको बताया जाता है स्तुति करना, हालेलुया बोलना। कुछ लोग जो नए आते हैं उनको तकलीफ होने लगती है, इतनी सारी हालेलुया क्यों बोली जाती है, इतने जोर से क्यों स्तुति कराते हैं। कई लोगों को तकलीफ होती है, लेकिन उसके पीछे एक आध्यात्मिक कारण है, थियोलॉजिकल रीजन, स्पिरिचुअल रीजन। उसके विषय में जरा हम सीखेंगे। तो अब हम लूकस के सुसमाचार में टू टेन में क्या देखा, स्वर्गदूत आकर बोले, बड़े आनंद का सुसमाचार सुनाता हूं, प्रभु आया आपके बीच में, ईश्वर आया। हालेलुया।
हालेलुया।
प्रियजनों, ईश्वर की उपस्थिति, ईश्वर की उपस्थिति मनुष्य को सच्चा आनंद देता है, क्योंकि हमारी आत्मा ईश्वर के लिए सृष्टि किया गया है। जब तक ईश्वर की उपस्थिति पे नहीं आती है, आत्मा शांत रहती है, सच्चा आनंद नहीं मिलेगा। संत अगस्तीन ने कहा, हे प्रभु, तूने मुझे तेरे लिए बनाया, जब तक मैं तुझको ना पाऊं तब तक मैं अशांत रहूंगा, मैं अच्छा नहीं रहूंगा, खुश नहीं रहूंगा। मैं तो खुशी की खोज में कहां कहां नहीं भटका।
संत अगस्तिन अपने आत्मा कथा जो है कन्फेशंस उस पे बताते हैं, मैंने आनंद की खोज में क्या क्या नहीं किया, लेकिन जब मैंने उसे पाया सच्चा आनंद मिल गया। और उसके बाद वो कहता है, प्रभु तूने मुझे तेरे लिए बनाया, जब तक मैं तुझे ना पाऊँ मैं दुखी रहूँगा, अशांत रहूँगा। हालेलुया।
हालेलुया।
यीशु की स्तुति हो।
यीशु की स्तुति हो।
यीशु को धन्यवाद।
यीशु को धन्यवाद।
हालेलुया।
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 आनंद के विषय में सब क्लासिकल टेक्स्ट ओल्ड टेस्टामेंट का नहेमिया के ग्रंथ में है। वहाँ पर एस्रा और नहेमिया के पुस्तक जब पढ़ेंगे, वहाँ पर हम लोग नहेमिया के अध्याय आठ में हम पढ़ते हैं, वहाँ पर पूरे दिन वचन सुनाया गया लोगों को, ईश्वर का वचन सुनाया गया। और वचन सुनकर, वचन सुनते सुनते लोगों के हृदय में ढेर सारी आनंद आ गया। तब उनको बताया गया, जाना, अच्छा से खाना खाना, और जो लोगों के पास खाना नहीं उनको भी खिलाना, और आनंदित रहना, कारण प्रभु के आनंद में ही आपका बल है। Joy of the Lord is your strength. The joy of the Lord is your strength. अगर आपको बल चाहिए, प्रभु में खुश रहना, ईश्वर में आनंदित रहना। आनंद जो है, बाइबल की भाषा में आनंद जो है, ईश्वर की उपस्थिति की घोषणा है। आपका आनंद ईश्वर की उपस्थिति की घोषणा है। जब आप आनंदित रहते हैं, आप ये स्वीकार करते हैं कि ईश्वर है, उसकी उपस्थिति मुझे प्राप्त होती है। प्रभु की उपस्थिति की घोषणा लोगों के सामने आप अपने आनंद के द्वारा ही कर सकता है। उसके सामर्थ्य की गवाही आपको देनी है तो आपको आनंदित रहना ही पड़ेगा। जो भी व्यक्ति ईश्वर के सामर्थ्य को, उसके महान कार्यों की गवाही लोगों के सामने देना चाहते हैं, कैसे देना है? खुश रहना। लोग बोलेंगे कैसे खुश रहते हैं, आप तो बीमार हैं। लेकिन आप बोलेंगे मेरी बीमारी मेरे आनंद को छीन नहीं सकता, क्योंकि प्रभु मुझमें।
उसने मुझे प्यार किया, उसने मुझे क्षमा किया, उसने मुझसे कहा मैं सदा साथ रहूँगा, इसलिए मैं खुश हूँ। सभी संत लोग इसलिए खुश रहते थे। यहाँ तक कि मदर तेरेसा को ये कहना पड़ा, वो कहती थी, a sad MC is a bad MC. MC means missionaries of charity. अपने सिस्टर लोगों को बताती थी, a sad sister cannot be a good sister. A sad MC is a proud MC. ऐसा भी बोलती थी। मतलब ईश्वर जो महान कार्य आपके लिए किया उसको आप स्वीकार नहीं कर पाते हैं, तब जाके आपकी आनंद, आपका आनंद चला जाता है। आप लोगों के सामने जब चेहरा फुला कर रखते हैं और निराशा में या गुस्से में सब जीवन बिताते हैं रहते हैं, आप क्या बताते हैं? प्रभु मेरे लिए कुछ नहीं किया, गवाही दे रहे हैं, घोषणा कर रहे हैं। इसलिए आनंदित रहना आध्यात्मिक जीवन के एक महत्वपूर्ण खंभा बन जाता है, पिलर है। हालेलुया, यीशु की स्तुति हो, यीशु को धन्यवाद, इसलिए प्रभु की उपस्थिति का अनुभव जब भी लोग करते हैं उनको चाहिए कि वे आनंदित रहे।
यीशु की स्तुति हो। यीशु को धन्यवाद।
हम लोग विधि विवरण ग्रंथ के अध्याय बारह वचन सात में जाएँगे। विधि विवरण ग्रंथ के अध्याय बारह में इस तरह बताया गया है, चैप्टर ट्वेल्व वर्ड सेवन, वहां तुम प्रभु अपने ईश्वर के सामने अपने परिवारों के साथ भोजन करोगे, अपने कल्याण के कारण आनंद मनाओगे, क्योंकि तुम्हें प्रभु अपने ईश्वर का आशीर्वाद है। इसलिए प्रभु की उपस्थिति में आप जाएँगे, मंदिर जाएँगे, प्रभु के पास जाएँगे, आराधना के लिए जाएँगे, वहां पर आपको आनंदित रहना है। प्रभु की उपस्थिति में एक व्यक्ति को चाहिए कि वे आनंदित रहे। प्रभु की उपस्थिति हम लोगों को आनंद से भर देते हैं। इसलिए फिर से हम लोग पढ़ते हैं अध्याय सोलह में, विधि विवरण के अध्याय सोलह वचन ग्यारह, तुम उस स्थान पर आनंद मनाओगे जहां पर प्रभु लोगों के लिए मंदिर चुनते हैं, जिस जगह को प्रभु चुनते हैं, अपनी उपस्थिति देते हैं, उस जगह में आपको जाना होगा। बताया जा रहा है कि प्रभु एक जगह बनाया जहां पर उस स्थान में प्रभु अपने, अपनी उपस्थिति देने के लिए चुनते हैं। जिस जगह को प्रभु चुनते हैं, विशेष रूप से जहां पर हमारा पैरिश चर्च होते हैं, जहां पर रिट्रीट सेंटर्स होते हैं, इस तरह के प्रार्थना का गृह प्रभु अपने लोगों के लिए चुनते हैं। और वचन कहता है, तुम उस स्थान पर आनंद मनाओगे जिसे प्रभु तुम्हारा ईश्वर अपना नाम स्थापित करने के लिए चुनेगा।
तुम्हारे पुत्र पुत्रियां, तुम्हारे दास दासियां, तुम्हारे नगर में रहने वाले लेवी, तुम्हारे बीच रहने वाले अप्रवासी, अनाथ और विधवाएं भी तुम्हारे साथ प्रभु अपने ईश्वर के सामने आनंद मनाएंगे। याद रखो कि तुम मिस्र में दास थे। क्यों आनंद मनाना? तुम्हारी दासता से प्रभु ने तुमको छुड़ाया, इसलिए आनंदित रहना, मुक्ति का आनंद। याद रखना, प्रभु तुम लोगों को मिस्र की गुलामी से छुड़ाया। पुराने विधान में आनंद का ये कारण था कि वे मिस्र में गुलाम थे और वहां से प्रभु तुमको छुड़ाया और इसलिए तुमको आनंदित रहना। प्रभु की उपस्थिति में जब भी आते हैं, उनके किए हुए महान कार्य को याद रखना, डिलीवरेंस को याद रखना और आनंदित रहना। बोलिए हालेलुया।
हालेलुया।
प्रभु की स्तुति हो।
प्रभु की स्तुति हो।
प्रभु को धन्यवाद।
प्रभु को धन्यवाद।
इसलिए तो स्तोत्र ग्रंथकार दाऊद ये प्रार्थना कर रहे थे, मुक्ति का आनंद मुझे सदा देना। स्तोत्र संख्या 51 में, 51 वचन 14 में हम इस तरह पढ़ते हैं, 51 14, मुक्ति का आनंद मुझे फिर प्रदान कर, उदारता में मेरा मन सुदृढ़ बना। वो दुखी हो गया था, पाप के कारण उसका आनंद चला गया, तुरंत पछतावा करते हुए कहता है, वो मुक्ति का आनंद मुझे फिर से देना। आप मुझे पाप क्षमा करेंगे, मैं पछतावा करता हूं, तब मैं आनंदित हो जाऊंगा। आनंद पाप क्षमा का एक प्रूफ है। सच्चा पछतावा करने वाले व्यक्ति को आनंद प्राप्त होता है। पश्चाताप की कमी रह जाती है, आनंद की कमी आपको सताएंगे, क्योंकि पश्चाताप के जरिए ही ईश्वर की मुक्ति जो ईसा मसीहा के दुख भोग के द्वारा, मृत्यु के द्वारा हमारे लिए रखे गए हैं, हमारे लिए मिल गए हैं, उसको हम पूरा दावा कर सकते हैं पछतावे के द्वारा। इसलिए तो यीशु आकर कहा, पश्चाताप करो, ईश्वर का राज्य निकट है। ईश्वर का राज्य में आनंद ही आनंद है। पवित्र आत्मा द्वारा प्रदत्त आनंद के लिए पश्चाताप करना पड़ता है। इसलिए दाऊद पश्चाताप की प्रार्थना करते वक्त क्या बोल रहे हैं? मुक्ति का आनंद फिर से मुझे देना। जो आनंद प्रभु हमको देते हैं, स्तोत्र ग्रंथकार हमको बताते हैं। शुरू से हम स्तोत्र ग्रंथ में और थोड़ा सा जाएंगे, हाँ, क्योंकि ये स्तोत्र ग्रंथ दाऊद पवित्र आत्मा से प्रेरित होकर कितनी सुंदर बातें ईश्वर के राज्य के विषय में हमको बताते हैं। थोड़ा सा हम देखते जाएंगे। उदाहरण के लिए चौथा अध्याय से शुरू करेंगे। स्तोत्र संख्या चौदह चार, अध्याय चार वचन आठ, वहां पर लिखा है, जो आनंद तू मुझे प्रदान करता है वह उस आनंद से गहरा है जो लोगों को अंगूर और गेहूं की अच्छी फसल से मिलता है।
अंगूर की फसल या गेहूं की अच्छी फसल होती है या अच्छी एक नौकरी मिल जाती है, अच्छा खासा पैसा जब आ जाता है, अच्छी गाड़ी खरीदी, और उस समय जो आनंद मिलता है उससे कई गुना ज़्यादा आनंद प्रभु हमको दे देता है। इसलिए आनंदित रहने के लिए गाड़ी होने की ज़रूरत नहीं है, खुश रहने के लिए अच्छी नौकरी होने की ज़रूरत नहीं है। नौकरी छूट जाने पर भी आनंदित रह सकते हैं। हमारा आनंद तनिक भी नष्ट नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आनंद जो प्रभु देता है वो इन तमाम चीज़ों पे निर्भर नहीं है, दुनिया की चीज़ों पर निर्भर नहीं है। यह आध्यात्मिक बातों में बहुत ही महत्व रखने वाली, दिल में एकदम याद रखने वाली एक बात है। हालेलुया।
हालेलुया।
ये वचन को जरा दोहराइए। जो आनंद तू मुझे प्रदान करता है,
जो आनंद तू मुझे प्रदान करता है,
वह उस आनंद से गहरा है,
वो उस आनंद से गहरा है जो लोगों को
जो लोगों को अंगूर और गेहूं की अच्छी फसल से
अंगूर और गेहूं की अच्छी फसल से मिलता है।
मिलता है। हालेलुया।
हालेलुया।
और स्तोत्र संख्या पांच वचन बारह में हम पढ़ते हैं, जो तेरी शरण जाते हैं वे सब आनंद मनाएंगे, तू उनकी रक्षा करेगा और वे सदा हर्षित रहेंगे। जो तेरे नाम के प्रेमी है वे आनंद के गीत गाएंगे, आनंद के गीत गाएंगे। प्रभु के नाम के प्रेमी है, आनंद के गीत गाएंगे। बोले हालेलुया।
हालेलुया।
मेरे साथ दोहराइए, जो तेरी शरण जाते हैं, गाइए,
जो तेरी शरण जाते हैं,
वे सब आनंद मनाएंगे,
वे सब आनंद मनाएंगे।
तू उनकी रक्षा करेगा,
तू उनकी रक्षा करेगा
और वे सदा हर्षित रहेंगे।
वे सदा हर्षित रहेंगे।
वे सदा कौन? जो तेरी शरण जाता है। प्रभु के शरण में आप जाते हैं, उसका प्रूफ है हर्षित रहेंगे। आप हमेशा दुखी रहता है, इसका मतलब है शरण में नहीं गया, किसी और के शरण में, इसलिए दुखी रहता है। हालेलुया।
हालेलुया।
जो तेरी शरण जाते हैं,
जो तेरी शरण जाते हैं,
वे सब आनंद मनाएंगे,
वे सब आनंद मनाएंगे।
तू उनकी रक्षा करेगा,
तू उनकी रक्षा करेगा।
और वे सदा हर्षित रहेंगे।
और वे सदा हर्षित रहेंगे।
जो तेरे नाम के प्रेमी है,
जो तेरे नाम के प्रेमी हैं,
वे आनंद के गीत गाएंगे। वे आनंद के गीत गाएंगे। जो तेरी शरण जाते हैं,
जो तेरी शरण जाते हैं,
वे सब आनंद मनाएंगे।
वे सब आनंद मनाएंगे।
तू उनकी रक्षा करेगा,
तू उनकी रक्षा करेगा।
और वे सदा हर्षित रहेंगे।
वे सदा हर्षित रहेंगे।